ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रू सादर जैसी क्रश्न हमारे यूटूब चेनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारे धर्मेंदर शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल ये राशिफले 4 नवंबर 2024 सूम बार का दिन है कर्तिक महा के शुक्ल पक्ष की तरतिया तिती है अनुराधा नामक नक्षत्र जो की सुबह 6 बच के 22 मिनिट तक रहेगा उसके बाद जेश्ठा नक्षत्र आरंब हो जाएगा चंद्रमा जो की व्रश्चिक रासी में विराजित रहेंगे दिशासूल की अगर हम बात करें तो पूर्दिशा में होंगे इसलिए पूर्दिशा की यात्रा करना नुकसान दायक सिद्ध होगा अगर किसी कारणवस पूर्दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यदा अवश्यक हो तो दरपन में अपना चेहरा देख करके यात्रा का शुभारंब कर सकते हैं राहुकाल जोकी सुभा साड़े साथ बजे से शुरू हो करके नो बजे तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुभ या मांगलिक कारिक्रम आपको संपादित नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निर्ने आप अपने क्षेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दी हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूर्य देव जोकी तुला राशी में वहीं चंद्रमा ब्रश्चिक राशी में मंगल ग्रह करक राशी में बुद्ध ग्रह ब्रश्चिक राशी में देव गुरु ब्रहस्पती जोकी व्रशब रासी में, शुक्र ग्रह व्रश्चिक रासी में, शनिदेव कुम्ब राशी में, राहुग्र मीन राशी में तथा केतु ग्रह, कन्या राशी में ब्राजित रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के अनुसार मेंश, मिठुन, सिंग, तुला, धनू और कुम्ब ये छे राशियां सबसे दिख भागिशा लेने वाली है कारिक्षत्र में इनको नत्य और प्रकतिके उत्तम अउसर प्राप्त हो सकते हैं धनलाप के साथ साथ नया काम नई जुम्मेदारी, नया मुकाम भी इनको मिल सकता है कुल मिलाकर के इन्छे राशिवालों के लिए दिन सबसे खास साबित होगा सुर्योदे सुबच्छे बज़ के 31 मिनिट पर होगा शुब महुर्त की यदि हम बात करें तो सुम बार का दिन है, सब्ता का पहला दिन है, कार्तिक का महिना है, शुक्ल पक्षे है चोगडिया के अनुसार सुबच्छे बज़े से लेके साड़े साथ बज़े तक अमरत का चोगडिया तथा उसके बाद सुबह नो बजे से लेके साड़े दस बजे तक शुब का चोगडिया तथा सुबह उसके बाद दोपर डेड़ बजे से तीन बजे तक चर का चोगडिया दोपर बाद तीन बजे से लेके शाम को छे बजे तक लाब और अमरत का चोगडिया रहेगा इस दोरान यदि आप कोई भी शुबकारी करेंगे, मांगली कारी करेंगे, नया काम करेंगे, तो आपको अधिक से अधिक फाइदे का सयोग निर्मित हो सकता है अब हम आपको मेश से लेकर के मिन सभी वारा राशी वालों का दैनिक राशी भल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंत तक देखेगा और देखने के पस्चात अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी कर दीजिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी की भाग्य का सितारा प्रबल होकर आपको बहुत कुछ देने का प्रयास करेगा अतहसमाई का सम्मान करे घर के वरिष्ट व्यक्तियों की सलहा पर अवश्य ध्यान दे सलहा रूपी उनका अशिरवाद आप के लिए लाप प्रत साबित होगा कहीं पर निवेश करने या किसी को पैसा उधार देने से पहले अच्छी प्रकार से जाच परताल अवश्य करे भावनाओं में आकर आप अपना नुकसान कर सकते हैं किसी सेरवजनिक इस्थान पर कोई बहस होने जैसी इस्तिती बन रही है बहतर होगा कि अपने काम से ही आपको काम रखना चाहिए और उपाई के रूप में गरीब या आदमी को मसूर की दाल का दान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका ओरेंज होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की इस समय लाब दायक ग्रह सितियां आपके लिए बन रही है कोई निवेश्य दी करने जा रहे हैं तो समय उत्तम है भूमे भवन वाहन भी खरिदने का आप विचार बना सकते हैं परंतु इससे संबदित कोई भी कारी करने से पहले अनुभवी व्यक्ति की सला अवश्य ले धर्मिक तथा सामाजिक गतिविदियों में आपका विशेष योगदान रहेगा महतुपूर्ण संपर्क स्थापित होने से आत्म इश्वास आपका बढ़ने वाला है और उपाई के रूप में कच्चा दूद शंकर भगवान के मंदिर में चड़ाना आपके लिए शुफफलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं मिथुन राशी की किसी निकट संबंदी की परिक्षानी में आपकी सलहा उनके लिए हल निकालेगी आपका मैं सम्मान बढ़ेगा कुछ अप्रत्याशित चुनोतियां भी आपके सामने आएगी आप पूरे अत्मिश्वास के चांथ उनका सामना करने में समर्थ रहेंगे आज किसी से भी उधार पेसा न ले इससे आपके सम्मान में कमी आ सकती है और संबंद खराब हो सकते हैं और उपाई के रूप में गाई को रोटी और गुड़ खिलाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की अगर कोई शास्की कारी रुका हुआ है तो किसी अनुभवी व्यक्ती के साथ मिल करके विचार विमर्ष अवस्य करे आपको सफलता मिलेगी परिवार के साथ किसी धार में स्थल पर जाने का कारीक्रम आपका बनेगा घर में कोई शुब या मांगली कारीक्रम संपन होने की योजना भी बनेगी संतान पक्ष से कोई शुब समाचार मिलेगा संतान की उन्नती और प्रगती की सुचना भी आपको मिलने वाली है और आपको संतिपूर्ण तरीके से सभी काम करना चाहिए उपाई के रूप में मा दुरगा के मंदर में लाल फूल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की परिवार से जुड़े कुछ महत्तुपूर्ण फैसले लेने से कोई उचित परिणाम आपके सामने आएंगे कारियर संबंदी कोई नया आउसर मिलेगा किसी खास या बड़े व्यक्ति से आपकी मुलाकात होगी और उनसे आपको फाइदा भी होगा तथा मानसिक शान्ती भी आपको प्राप्त होगी कुछ नई जिम्मेदारियां आपको मिलने वाली है और सकरात्मक गतिविधियों के साथ आप आगे बढ़ेंगे धनलाब होगा चिंता न करे समय आपका साथ पूरा पूरा देगा उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आप गुड़ खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं कन्या राशी की आज कुछ नया करने की आपके अंदर एक उर्जा बनी रहेगी धर्म तथा आध्यात्म में आपकी रूची बढ़ेगी विध्यारतियों को कैरियर से संबंदित सकारत्मक परिनाम प्राप्त होंगे उससे सुकुन भी मिलेगा व्यस्तता के बावजूद आप अपने परिवार तथा अपने रिस्तेदारों के लिए उचित समय निकाल लेंगे कोई भी काम करने से पहले अच्छी प्रकार से सोच विचार करना बहुत अवश्यक होगा और उपाई के रूप में भगवान गणीश जी के मंदिर में बैसन से बनी मिठाई चड़ाना आप के लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की ग्रहों की इस्तितियां आपके लिए भरपूर सहयोगात्मक बनी हुई है आप किसी भी कारी में हाट डालेंगे उसमें सफल अवश्य ही होंगे प्रपनतु प्रापर्टी की खरीत फरोक्त संबंदि अगर कोई कारी आप करने जा रहे हैं तो उसमें लापरबा ही बिलकुल न करे कोई भी दस्तावेज बिना पड़े हस्ताक्षर न करे आलस्य और मोज मस्ती में समय व्यर्थ व्यतीत न करे इसकी वज़े से आप अपनी कई महत्वपूर्ण उपलवधियों को गमा सकते हैं दिखावे की प्रबत्ती से दूर रहे तथा जीवन की वास्तुक्ता का सामना करे व्यावसाई क्षेत्र में सारे फेसले खुदी ले अज मैरकेटिंग संबंदि कारियों को इस्तगित रखे क्योंकि इनमें समय व्यर्थ होने के अलबा कुछ हासिल नहीं होगा नोक्री में अपने लक्ष को प्राप्त करने में आप सफल रहेंगे आपको प्रमोशन भी प्राप्त हो सकता है मैंसमां के सांसाथ आपको आर्थिक फाइडा होने का दिन भी है रुका हुआ पैसा भी आपको अचानक प्राप्त होगा संतान संबंदी कोई कार येदी अटका हुआ है रुका हुआ है तो उसके भी शुब समाचार आपको मिलने वाले हैं उपाई के रूप में यदि आप सफेद रंग की कोई भी वस्तू का डान जैसे चावल या शकर का डान करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की आज आपकी आर्थिक योजना से संबंदित लक्ष आसानी से फलिभूत हो जाएंगे जिसकी वज़ा से मन प्रफुलित रहेगा धार्मी कारियों में आपका योगदान बढ़ेगा आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी लोग आपको प परिनाम पर पढ़ सकता है व्यर्थ के बाहरी संपर्कों से दूरी बना करके आपको रखना चाहिए उपाई के रूप में यदि आप भगवान विश्णु जी के मंदिर में हल्दी का दान करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो ह भागिशाली रंग आपका कैसरिया होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की अगर कुछ परिवर्तन या सुधार संबंदी योजना आप बना रहे हैं तो उसमें आपको सफलता प्राप्त हो जाएगी नया काम नई जिम्मेदारी आपको मिलने वाली है धनलाब भी होगा इ जड़ी आप नया काम जैसे नया व्यापार शुरू करने जा रहे हैं या नई नोकरी की तलाश में हैं तो वो तलाश आपकी पूर्ण हो जाएगी लेकिन शत्रू आपको परिशान करने का प्रयास कर सकते हैं धनलाब होगा घर परिवार में नई खुशियों का आगमन होग कोई नजदी की मित्र या रिस्तिदार जलन की भावना से आपके खिलाप कोई ने कोई अफवा फैला सकता है इसलिए ऐसे लोगों से बच कर रहे व्यापार वकामकाच को लेकर आप बहुत गंभीर वसमारपित रहेंगे उपाई के रूप में मचलियों को आटे की गोलिया डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भाग्यशाली अंक नो होगा भाग्यशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की समान विचारधारा वाले लोगों से संपर्क होगा आपके किसी खास उनर तथा नालेज की तारीफ होगी पाई के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में गंगा जल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भाग्यशाली अंक छे होगा भाग्यशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं कुम्ब राशी की आर्थिक पक्ष कुछ मजबूत बनेग खुश्चनुमा माहूल में आप दिन व्यतित करेंगे किसी भी महत्वपूर्ण कारी को करते समय घर के सदस्यों का सयोग और सलाह आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगी पारिवारिक व्यवस्था में किसी बहारी व्यक्ति का हस्त शेप न होने दे और उपाई के रूप मे भोजन के साथ मीठे दही का उपयोग करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की कुछ समय अपनी डूची पूर्ण कारियों में आपका व्यतित होगा इसे चाहिए कि किसी महत्वपूर्ण वस्तू को चोरी होने या खोने की आशंका है इसलिए अपनी वस्तू को समहाल कर आपको रखना चाहिए युवा बैर्ग को लक्ष के प्रती गंभीर देहना चाहिए अन्यथा भविश्य संबंदी परिशानिया उनको उत्पन हो सकती है मश ख्राश्मी जी को पीला फूल चड़ाना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका करीम होगा तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाय तथा भागिशाली अंक और झाल झाल